अलो स्टुरेंट आज हमें निस्जार्टी के लाउस्ट ट्वेथ एक्वसाई 3.1 हमारे चैप्टर चल रहा है आप यू या फिर मैट्रिक्स एक सवाल दिया है हमेरे पास में कि ये बराब इतना मैट्रिक्स है उसके लिए में ग्यात करने है ये तीन पॉइंट तो सबसे पह कि आप यू की संकिया कितने है जितने हैं उसके अंदर अव्यव इंखे है है यह एलिमेंट ये कितने है ठीक है इन नँबर ऑफ आलेमेंट 3ड पार्ट मैं कहा कि आफ ये बनी ये टू लिदो ऐनवे ऐ नटसे कितना है ठीक है तो सबसे पहले हम करते हैं first part को solve तो हमने यहां पर लिखा solution तो आप व्याद करना है ठीक है किसी भी आप व्याद मैंट्रिक्स के आप कोट्टी तभी find out कर सकते हैं जब आप उस matrix के आप व्यूद्ध की पॉलम कितने है या फिर पंक्ती पताऊ कि कितनी उसking अंदर पंक्ती है या रो है ठीक है तो सबसे पहले हैं धेके HERE判 फरसट पार्ट को तहां पर लिखेगे है कि एक अंजरers Czech में कितनी पंक्ती है 1 2 3 आप लिखे आप VIEW ए में पंक्तियों की संख्या इसको हम नंबर आफ है क्या बोलेगे रोज भुलेगे ठीक है यहाँ बहर में लिख देता हूं नंबर आफ रोज तो हमारे पास में कितनी है तीन देखो एक तो तीन तो में हमारे पात पतीन आगी number of road इसी तरह से आप व्यू ए में इस तंबो की संख्या जिसकों बोले number of columns ठीक है तो यहाँ पर लिखेंगे आप व्यू ए में इस तंबो की संख्या तो इसकों बोले क्या number of columns ठीक है वह मेरे पास में कितने इनकों को लिजा अब एक दो ती चार ठीक है जब आप किसी मेट्रिक्स के number of rows और number of columns जात कर लेते हो तब आप उसकी का निकाल सकते हो order निकाल सकते हो यह means कोटी आप उसकी निकाल सकते हो ठीक है तब आप यह व्यू एकी कोटी तब हम बोलेगे क्या order of matrix ठीक है तो क्या होता सबसे पहले आपके पास में रो कितनी है 3 ठीक है उसके बाद में cross multiplication वाला यह symbol लगा हुआ ठीक क्रोस करके उसके लिग दिए 4 पहले आपकी रुआएगी उसके बाद में बोलन तो यह order क्या होगा 3 by 4 का आपका इसका order हो गया तो हमारा फस्ट पार्ट इसके अंदर scroll हो चुका है इनकी कोटी कितनी है 3 by 4 जिसको हम बोलेगे order तो order of एक कितना है 3 by 4 यह हमने कितने अव्यव है to depend करता है उसका अंदर कितने उसका order किया है यह देख लो कि उसके अंदर जैनल नमबर और कि इतने है ठीक है वह वो तो basic चीज़ होती है बट अगर आपको उस आव्यू का order पता है या कोटी पता है तो आप उसके क्या कर सकते हो उसके अव्यवो की संख्या अव्यवो की संख्या इनके रो भाई कोलम जितने उसके अंदर रो है तीन और कोलम कितने चार उनका मल्टिप्लाई कर दीजिए तो इसके अंदर बारा है अव्यव की या फिर किसी मैट्रिक्स की आपको क्या निकालना अव्यवो की संख्या निकाल लिए है तो आपको उसका order पता होना जरूरी है तब आप क्या निकाल रखते हो अब विवो की संख्या या फिर नमबर ऑफ अलिमेंट को बता सकते हो ठीक है तो यहां पर हमें क्याले के नमबर ऑफ अलिमेंट कितना आ गए हमारे पास में कितना आगे 12 आ चुकiquement ठीक है ठीक है 3रड part मिहा है कि यह आंकर हमरे कुछ remain पेक मिलमेंट रिया है कि उनके वैल्यू बताने की A1,03 की वैल्यू कितनी है ठीक है दूसरा है A21 की वैल्यू कितनी है उसके बाद A3,03 की वैल्यू और उसके बाद A24 and A23 यहीं पर लिख लेते हैं को भी, एक देकते सबसे पहले देखो इसका मतलब पहले हमको बताते हूँ कि one three का मतलब क्या है इसका मतलब यह है कि जो पहला जो symbol आपको जो number लिखा है तो indicate करेगा किसको यहाँ पर एक चीज़ लिखता हूँ में a i j ठीके यहाँ पर जो i का meaning है वो आपका row से है जिसको हम बोलते है क्या पंक्ती ठीके दूसरा जो आपको symbol दिया है यहाँ पर j वो indicate करता है कि इसको sorry column को ठीके column को so कर रहा है जिसको हम बोलते है क्या इस thumb ठीके तो आप यह चीज़ ध्यान लखना तो अगर मैं पहले element की बात करता हूँ यहाँ पर a13 इसका मतलब यह कि पहली row का पहली row और तीसरा column है ठीके यहाँ पर आप लिख सकते हूँ क्या आपके पास में a13 कितना गया 19 ठीके उसी तरह से आप निकाल सकते हो 21 यहाँ दूसरी row का पहले element तो a21 कितना पास में देखो यहां मैट्रिस दूसरी row का पहले element कितना है 35 आप इसको यहाँ पर लिख दीजिए ठीके उसके बाद a33 यहाँ पर आप देखी जाए शोरी row का पास यहाँ तो यहाँ पर आप देखी देखो यह 2, 4 यह के दूसरी रोग का 4th element हमारे पास में कितना 12 इसी तरह से 2, 3 यह दूसरी रोग का 30 element तो 5 by 2 ठीक है तो इस तरह से हमने इस question के सारे parts खॉल कर लिये है अब हम देखें question number 2 तो student हमारे पास में question number 2 दिया है कि यदि किसी आव्यू में 24 अव्यव है तो इसकी संभव कोटिया क्या है यदि इसमें 13 अव्यव है तो कोटिया क्या हो ठीक है या फिर if a matrix has 24 element what are the possible order it can have a what if it has 30 element ठीक है समझे question के इस तरह से है कि इस तरह आप समझे कि हमारे एक matrix है उसके अदर हमारे जो element है सबसे पहले हम इसका solution देखते है और हम एक ची लिखते है क्या कि हम अगर किसी matrix को बनाते है ठीक है तो हम बनाते वक्त उसके अंदर कुछ कोटिया आएगी उसकी जैसे अगर 3 रो है तो उसके अंदर 4 कोलम है तो थिर भाई 4 हो जाएगा जैसे हम समगंदर तो हम इसको इस बास से लिख सकते है कि अगर हमारे पास में एक क्या है matrix है अगर उसका क्या है order is now order कितना है इसको हम बोलते है क्या कोटी एक हमारे पास मेंने मैट्रिक्स है तिक है देर इन उसके नदर हमारी जो नमबर ओफ अलिमेंट होगो डिपेंड गरता है कि एम बाइन कितना है थीक है थीक है तो हम लिखेंकर लिखेंगे नमबर ओफ एलिमें, यह अव्यों की संख्या, ठीक है, यहाँ पर लिग देता हूं, पर अव्यों की संख्या, तो क्या होगी, जो आपके MN लिखाएं है Ms, इसका बाप आपको मिल्टिप्लाइ कर देना है, ठीक है, अपस में, इम्तोस उसमें क्या है आपकी रह सकती है अब दूसरी चीज जो अब एना पर एक कोलम ठीक है अगर आपको नमबर ओफ एलिमेंट से इसको अंदर आपको अभ्यव कितने है उसमें या संख्या बतानी है तो इन दोनों के आपसे मल्टिप्लाई कर दीजिए जो भी एजल्टे एक तो हैस की possible कोटिया हम लिखे गए समभावित या समभाव कोटिया ठीके जुसकों बोलेगे possible order तो क्या हो पास में देखते है पहले हम देखेगे 24 अलिमेंट है तो पहले हम 24 के लिखे लिखे लेते है एक तो मेरा आएगा कि उसके अंदर एक रो है और 24 के अंदर कोलम है ठीक है एक तो आपको यह order हो गया देखो अब दो 24 element दोंदों की multiply करो तो आप 24 से आएगा ठीक है दोसरी चीज कि अगर आपने 24 उसके अंदर row बना दिया एक column बना दिया तब दो 24 element है ठीक है एक हो सकता आपको क्या अगर आपने 12 into 2 लिग दिया नहीं कि दो रोग नहीं 12 के एक column बना दिये एक आप उटा करके लिजिए 12 into 2 ठीक है इस तरह से 3 into 8 हो जाएगा या फिर 8 into 3 हो सकता है तो यह आपको क्या है यह आपको पॉसिबल कोटी आ रही है ठीक है या फिर हो सकता है आपको 4 into 6 और इसको में लिए सकते हैं 6 into 4 ये भी आपको क्या है एक order अपने आ 8 तो हमारे बास में कितनी आगे कोटी 8 ठीक है तो और हो सकती है क्या देखो चैक करो कि अगर हमारा कोई ऐसा नंबर जिसका आप इसमें multiply करें 24 बनता हो देखो एक तो यह होगा आपका यह होगा यह होगा बारत दुनी 24 होता है और बारा गुना दो यह भी होगा तीन गुन दूसरी कोशन में कहा है कि कि यदि इसमें 13 अव्यव है तो order क्या होगा उसका यानि कोटी क्या होगी यदि इसमें कितने 13 अव्यव है तो उसकी कोटी क्या होगी यानि कि what if it has 13 elements यह उसकी कोटी अब बताए जब उसके अंदर 13 elements तो यहां पर सिर्फ आपके दो ही chance है कि तो बनेगा आपका कि आपकी एक रोहो उसमें 13 कोलम हो ठीक है तूसरा की 13 क्या उसके अंदर रोहो और सिर्फ एक क्या कोलम हो तो यही इसकी दो संभावित आपकी क्या order है तो इस तरह से हमने question number 2 को भी solve कर लिया है आप इसको अच्छे समझना क्योंकि यहां पर जो सारा ख 5,6,7,8 तो 8 हमारे इक पास क्या बनगी order बन चुके है या फिर कोटिया बन गए ठीक है अब हम देखें question number 3 तो student हमारे पास question number 3 बिलुकुल इसी तरह से question number हमारा 2 है ठीक है यहां पर कहा कि यदि किसी आपकी में 13 अव्यव है तो इसकी संभाव कोटिया क्या है ठीक है यदि इसमें 5 अव्यव है तो क्या होगा यानि कि उसकी कूटिया क्या होगी तब ठीक है तो if a matrix has 18 elements what are the possible order it can have what if it has 5 elements ठीक है तो देखते सबसे पहले तो उसका मुक्या लिए कि order जो हमारे पास में दिया है क्या होता है किसी matrix का m by n होता है ठीक है और उससे हम क्या निकाल सकते है क पर अव्यव की संक्या जो इसको मोरते है order number of elements ठीक है तो depend करता है कि इस पर number of column और number of आपकी rows ठीक है तो सबसे पहले देखते है कि number of यहापके यहापर जो अव्यव कितने है number of elements कितने given आप हो लिख लेते हैं सबसे पहले कितना आपका देखो फर्स्ट टाइम आपका दिया है कितना 18 ठीक है यह 18 है ठीक है 18 आपका आप देखते हैं यहापर कितने हमारे possible यह कोटिया कितने आ सकती है सबसे पहले एक आपका एक तो हो गया 1 by 18 का दूसरा एक इसका जास्ट आपोजिट 8 by 1 ठीक है एक तो यह होगे आपका एक सबसक्ता आपका क्या 2 by 9 इनका बस आपको multiply कर गए फैक्ट्राइज है ने एक तरो से इसका अंदर की मतलब क्या है इसमें एक रो 18 कोलम 18 रो एक कोल रता और तो नहीं है क्योंकि इसके अठा रहे है बस यहीं फैक्टर आए आप इस तरह से इसको factor कर सकते या फिर इस तरह से इसको अरेंगर सकते हो ठीक है तो यहीं क्या इसकी possible order है ठीक है यहां पर लिग देना कि possible order या संभावित कोटी ठीक है possible order यहां पर पूसिबल ओड थेक है आपकर यह हो सकता है या तो ही होगा या फिर यह वोगा इसी तरह से हमारे पुर्शन ता बिलुकर ऐसी तरह से था कि अगर उसके अंदर तरह ऐल्लिमेंट तो या तो one भाइं थाड होगा या फिर son utan ओगा थेक तो बिलॉपुल इस इससे जालतों कॉयों से प Auld कर सकते हो तो आप अगर इसे िालिट liberi को आपको कोई क्वेरी हो तो आप उस चीरी को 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 कॉष्टिय्ट को करना आप इस infody को समय करना पर क् में कि काक्ष्टियू कुस कांदर consultant अपको का के साथ मैं ऐए परोड़्म है तो कर दो कर दो